अधन्यवाद अधनी दिदी अगले बक्ता के रूप में भारत सरकार में केंदरी मंत्री हम सब के लाड़े नेता इस गुनास शीप्री संशेश्चित्र के लाड़े उम्मिद्वार अधनी महराज साफ से मैं आगड़ा करेंगा एक बार जोर दारतली मुझा अधनी महराज सा हमारे मंच पे आसीन हमारे प्रदेश के नहीं लेकिन जिनका आज एक वैभव का प्रकाश पूरे देश में सूर्य के किरण के रूप में फैल रहा है ऐसे ही मेरे और आपके उज्जेन के महंकाल के हमारे मुख्यमंत्री आदर्निया मोहन यादव जी जो इस मंच पर बराजमान है ये इसागड की तालिया नहीं है मुझे इसागड की तालिया चाहिए वहाँ पीछे तक तालिया बजे पहले बार हमारे मुख्यमंत्री हमारे पावन धर्ती पर आएं ऐसा स्वागड होना चाहिए कि गूंज गूंज तक भोपाल तक पहुँचे मेरे भाई और बेनों और उनी के साथ इस मंच पर उपस्तित जिनोंने अपना खून पसीना मैंने देखा है पिछले पांच वर्षों में इस भारत्य जंता पार्टी जो महारत माता के प्रती संकलिप्थ है उस भारत्य जंता पार्टी को जड़ से आकाश तक मजबूत करने के लिए दिन राते किया है हमारे प्रदेश के अध्यक्ष आधर्णिय विश्नुदत शर्मा जी मंद्परासीन सुशील स्वभाव की कोमलपन की प्रतीक अपने पूझ्य पिताजी के पच्चिनों पर चल कर अपने परिवार का और अपने पार्टी का संकल को पूरा करने के लिए दिन संकलिप मेरी अपनी साथी मध्यप्रदेश की कैबिनेट मंत्री आधर्णिय श्रीमती कृष्णा गौर जी मंद्परासीन हमारे शेत्र के सांसद के पी यादव साहिब मंद्परासीन अलोग तिवारी जी वालियर से आई हुए महिन सिंग जी हमारे जोशीले विधार्ट जगनात सिंग जी हमारे मंद्परासीन ब्रियेन सिंग यादव जी पूर मंत्री जी कोलारस के विधायक मैन सिंग जी हमारे नव निर्वाचित नौजवान और जावान मेरे साथी जिला पंचायत के अध्यक्ष अजय प्रताप सिंग यादव जी और उनके साथ ही जहां शोक नगर में जिला पंचायत का अध्यक्ष अजय प्रताप की जी के रूप में हैं वही आसपास क्षिप्पुरी में जिला पंचायत की मात्र शक्ति अध्यक्षा नेहा यादव जी रादेशाम पारिक जी लाकन राना जी सुरेण शर्मा जी पूर विधायक राहो राजकुमार सिंग जी गजराम सिंग जी हरी सिंग जी सिरनाम सिंग जी बैजनात यादव जी आरेन यादव जी हमारे श्रीमती चंदा यादव जी प्रतिमान सिंग जी यादव जी प्रियंका यादव जी अभिशेक यादव जी उर्मिला यादव जी शिवेंद्र यादव जी हमारे जिला ध्यक्ष यादव महासबा केपी यादव जी हमारे समक्ष मंचासीन महानुभव और मेरे लिए सबसे महत्पूर्ण मेरी आनबान और शान इसागड़ और समूचे जिले से आई हुई मेरी समस्त यादर समाज को मेरा प्रणाम आज एक बहुत महत्पूर्ण दिवस है जा एक तरफ यादर समाज का सम्मेलन है वहाँ दूसरी तरफ इसकी अध्यक्षता यादर समाज के प्रबुक हमारे मुख्यमंत्री मोहन यादर जी की अध्यक्षता में या आयोजित किया गया है ये एक बार फिर मध्यप्रदेश का नया उद्दै की शुरुआत है और जैसे मेरे पूर्वक्ताओं ने कहा ये केवल भारत्य जन्ता पार्टी है मेरे भाई और बहनों जो पिछडे समाज सोशेत वंचेत पीड़त समाज प्रधान मंत्री नरेंद मोधी जी के नेत्यत में भारत और मध्यप्रदेश की बाग दोर और इस भारत और मध्यप्रदेश का भविश्य का निर्मान करने का मौका भारत्य जन्ता पार्टी देती है मेरे भाई और मैंनों इस पर मैं अभी विश्लेशन करूंगा कि 2006 में बाबुलार गौर जी को मुख्य मंत्री भारत्य जन्ता पार्टी ने बनाए था कि जाए एक तरह सुशील स्वाव के थे वहीं अंतर आत्मा में सही निर्णय लेने में सदेव निर्भीक होते थे मेरे भाई और भेनों और मेरा और उनका मेरे पुझ्य पिताजी और उनका मेरी आजी अम्मा और उनका एक रिदय का संबन था और मुझे इस बात का गर्व है कि अगली पीडी में भी आज वही संबन्द आज भी जारी है मेरे भाई और भेनों और आज एक बार पिर मुख्यमंत्री के रूप में भारत्य जन्ता पाटी ने मेरे और आपके उज्जेन के महांकाल मंदिर की शेत्र से मोहन यादव जी को आज मुख्यमंत्री मध्यप्रदेश का बनाया है मेरे भाई और भेनों और मेरे लिए तो मेरे लिए तो अति गौरव की बात क्योंकि महांकाल की नगरी का नितित्व मेरे अपने मोहन यादव जी करते हैं जिस महांकाल की नगरी के साथ सिंध्या परिवार का एक रिदय का संबंद रहा है मेरे भाई और भेनों तो आज मुझे आपके साथ मुझे भी मेरे मन में उतना ही गर्व है कि हमारे यादव समाज के मोहन जी हमारे प्रदेश का नेतित्व कर रहे हैं आज हमारे देश में अगर किसी समाज की हम विश्लेशन करे योगेश्वर श्री कृष्ण की समाज मेरे यादव समाज योगेश्वर श्री कृष्ण जिनके एक हाथ में एक उंगली में बासुरी ऐसे मधुरता से बचती थी कि पूरा विश्व और पूरा भरमाण उनका कायल होता था वहीं दूसरी उंगली में सुधर्शन चक्र होता था अविरे भाई और भेनो कि कहीं अगर भ्रमान में अन्याय अगर हो रहा हो तो भगवान श्री कृष्ण का सुदर्शन चक्रा न्याय के चक्रा के रूप में घुमता था और आज उनके समाज को मैं प्रणाम करता हूँ उनके वन्शजों को मैं प्रणाम करता हूँ ये वो यादसमाज है जिसने सदेव भारत में कभी भी आकरंताओं की छाया अगर भी आई हो तो उस आकरंताओं की छाया को जड़ से उखाड़ने का काम मेरे यादसमाज ने किया है मैं कभी नहीं भूल सकता उनीस सो बासट में जब रेज अंगला में जोद हुआ था जो हमारे सरहद का पॉइंट है एक सो बीस यादसमाज के सेना के सेनानियों ने अपनी जीवन की कुर्बानी दी थी इस देश की एकतार खंडता के लिए तो जहां मेरे समाज में कौमलता है जहां मेरे समाज में न्याई दिलाने की शमता है वही मेरा समाज इस मापृत्वी और गव माता की रक्षा करता है तो आज इस समाज को जहां मैं दंडवत करता हूँ वहीं इस बात का भी एलान करता हूँ कि चाहे मेरी आजी अम्मा हो, चाहे मेरे पूज्य पिताजी हो, सिंध्या परिवार और चाहे मैं हूँ, सिंध्या परिवार सदेव, चट्टान की तरह याद समाज के साथ खड़ा रहा है और यती शोक्ति नहीं होगी अगर मैं कहूँ, कि जहां सिंध्या परिवार चट्टान की तरह याद समाज के साथ खड़ा था, वहीं जब जब सिंध्या परिवार के उपर कठड़ाई का समय, दुख का समय आया हो, मैं 2002 कभी नहीं भूल सकता जब आप सब का प्रचंड बहुमत और उसके बाद हर चुनाओं में प्रचंड बहुमत आपका रहा, याद समाज सदेव सिंध्या परिवार के साथ, चट्टान के साथ खड़ा रहा है मेरी आज यम्मा के समय में जा एक तरफ देशराज सिंग्जी को मिराज माता साव ने आगे किया आगे बड़ाया राजनीती में और राव देशराज सिंग्जी ने भी शेत्र में विकास प्रगती में कई नई सौगाद लाई वही मेरे पूझ ये पिताजी ने मुंगावली में गज राम सिंग्जी हो हमारे राम सिंग्जी हो कोला रस के एक एक यादा समाज के बंदूओं को आगे करने का कार्य किया और जब मेरा बौक आया और इंतिहान की गड़ी थी इम्मान जी जब मुझे अशोक नगर जिले में और शिप्पुरी जिले में जगदीश यादाव जी भी बैठे है मेरे साथ पैदल चले है पगपग चले है पद्यातरा की है जिला ध्यक्ष मनोंने करने का समय आया और उस समय जहां हमने शिप्पुरी में राम सिंग यादव जी को अध्यक्ष मनाया अशोक नगर जिले में सिरनाम सिंगी को हमने याद्यक्ष मनाया सारे लोगों ने मुझे कहा दोनों जिलों में आपने यादव अध्यक्ष बनाया मैंने कहा मैंने दोनों जिलों में यादव अध्यक्ष बनाया है और टाज ठोके कह रहा हूं मैंने बनाया है मैंने अच्छे लोगों को बनाया है मेरे भाई और बेनों और उसके बाद मौन याज़र जी बीडी शर्मा जी जब उप्चुनाव हुआ दो अजार अठारह के चुनाव के पहले और कोला रस ने राम सिंग जी का देहांत हुआ मुंगावली में बेहन सिंग कालुखेडा जी का देहांत हुआ उस समय में उधर था पूरी फोहज आ गई थी यहां सारे मंत्री आ गए से यहां अब बड़ी चर्चा हुई कि प्रत्याशी किसको बनाएं शर्माते हुए दोनों ने अपने भाषण में अभी नहीं कहा कि उधर मेंद यादव को हमने प्रत्याशी बनाया इधर ब्रिजेन सिंग्जी को हमने अपना प्रत्याशी बनाया कोलारस और मुंगाउली में दोनों यहद़ प्रत्याश्टन सारे विशेशद्य मेरे पास आए बोले यह क्या कर दिया आपने कैसे संबब होगा कैसे जिताएंगे मैंने सब को कह दिया चिंता मत करो दोनों यादवों के साथ जोतरा दिते संध्या खड़ा है और आज मैं अपने समाज को कोलारस और मुंगाउली की जंता को धन्यवाद अर्पित करना चाहता हूँ कि दोनों विदान समा में प्रचन भावमत से आपने जंडा फेराया था दोनों विदायक बने और उस समय मैंने कहा था आपको ऐसा सोगाद में दूंगा जिसकी कल्पना भी आप नहीं कर सकते कोलारस यहां से मौन यादव जी करीब करीब सो किलो मीटर दूर है मुंगावली से एक सड़क इनके मेगोना बाड़ा से उठिये बैंसिंगी और उठिये ब्रिजन सिंगी इनके मेगोना बाड़ा से इनके अमरों तक सो किलो मीटर की सड़क देड़ सो करोड उपय की सोगाद एक विदान समा से दूसरे विदान समा अलग जिलों में जुडाने का कारिया हमने किया और इसलिए मैं आप से निवेदन करना चाहता हूं आपकी लडाई सदेव हमने लड़ी है और मुझे विश्वास है प्रगति और विकास की लडाई अशोक लगर जिले में हम ट्रेंज की बात करें इन सडकों की बात करें चंदेरी के बुनकरों की बात करें पानी की योजना की बात करें और आज मैं और से निवेधन करना चाहता हूँ ये प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी का समय है ये भारत का समय है और भारत निकल पड़ा है मेरे भाई और भेनों भारत अपने सफर पर चल पड़ा है प्रधान मंत्री जी के नेत तुमें आज भारत जहां जहां प्रधान मंत्री विश्व में जाते है विश्व के नेता लाइन में खड़े हो जाते हैं हमारे प्रधान मंत्री जी से मुलाकात करने के लिए जो भारत अर्थ व्यवस्ता में 11 नंबर पे थी आज वही भारत विश्व में अर्थ व्यवस्ता पे 5 नंबर पर है 5 नंबर पर और प्रधान मंत्री जी का संकल्प है तीसरी बार भारत को हम तीसरे नंबर पर लाएंगे जर्मनी और जपान को भी पीछे ले जाएंगे जो क्रिष्णा जी ने कहा जिस भारत में 65 वर्ष कॉंग्रेस ने विकास नहीं किया कॉंग्रेस ने प्रगती नहीं की कुर्सी को पाने के लिए जीजान लगाई अपने पॉकेट वरे और यादर समाज की हम बात करें मैं भूल गया कहने के लिए ये इनके साथ ही जगदीर जी मेरे एक समय के साथ ही सुभाष यादर जी मुख्यमंत्री बनने वाले थे कॉंग्रेस ने यादर समाज का मुख्यमंत्री नहीं बनने दिया मेरे भाई और भेनों ये वो पार्टी है जिसने यादर समाज के साथ सदेवन्याई किया है और दूसरी तरफ एक ऐसी पार्टी है जिसने यादर समाज को सिरमाथे लगाकर आगे बढ़ाने का कारिय किया है तो आज आपसे मैं निवेदन करने आया हूँ जेस प्रदान मंत्री ने 65 वर्षों में जब केवल 3 करोड गरीबों के घर बने थे 10 वर्षों के अंदर 4 करोड गरीब के घर बना दिये जेस प्रदान मंत्री ने 10 करोड उजवला भेनों के अंदर घर के अंदर गैस का स्टोब और गैस का सिलिंडर दिलवा दिया जिस प्रधान मंत्री ने गरीबों के लिए 28 करोड आयुशमानकाड अमरिका की आबादी से जादा आयुशमानकाड इस देश में दिला दिया आज भारत निकल चुका है मेरे बाई और बहनों और इसलिए प्रधान मंत्री कहते हैं यही समय है बोलो मेरे साथ यही समय है यही समय है यही भारत का समय है और इसलिए ये प्रण मेरे भाई और बैनों हमें लेना होगा कि फिर एक बार फिर एक बार खड़े हो के बोलो मेरे साथ फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार अब की बार अब की बार अरे उठके बोलो आदे क्यों बैठे हो भया अरे बोलो मेरे साथ अब की बार अब की बार अब इसमें मैं थोड़ा संचोधन करूँगा अब की बार 400 पार में अब की बार मेरे पोलिंग पर 400 पार अब की बार अरे दम से अब की बार अब की बार कुरी मेरत करोगे साथ माई को संगराम में उत्रोगे एक एक बोट डलवाओगे प्रचंड बहुमत से अपना शिर्वात प्रदान करोगे करोगे करेंगे कि अद है आ हरे जोर से प्रक है करोगे करोगे करेंगे कई करेंगे कई करेंगे केका जिसा भूरिया करेंगे के करो गड़ आ हाथ उठाओ करोगे करोekkTe बहुत भाड झालवाद जैहन जैवांभर द six बंड़ बाद